अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ ब्राउन ब्रेड क्रम्स की Recipe शेयर करूंगी। बहुत यूज़फुल होती है, घर में हर टाइम काम आती है, तो इसको बना कर रखें, बहुत आसानी से बन भी जाती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इसके लिए हमें बिल्कुल fresh bread की ज़रूरत होगी और जब आपको ब्रेड खाने का मन ना हो तब भी आप इसको बना सकते हैं। तो ये बिल्कुल सॉफ्ट है, ये देखिए इस तरीके से सॉफ्ट है ये। इसको एक बड़े ट्रे में आप इसको फैला लें और पंखे के नीचे रख दें। और देखिए इसमें कितनी अच्छी आवाज़ आती है क्रंच की। तो आपने देखा, इस तरीके से आप इसको फैला के सुखा लें। इसका मॉइस्चर बिल्कुल इसका रिमूव हो जाएगा, हद तक कि 90-80% इसका अंदर से जो मॉइस्चर होता है, इसमें सॉफ्टनेस होती है, वो ख़त्म हो जाएगी। इसके बाद इसको हम एक बेकिंग डिश में फैला देंगे ताकि हम इसको बेक करने में आसानी हो। मैं माइक्रोवेव और ओवन दोनों में ही आपको दिखाऊंगी। जो माइक्रोवेव जिसके पास है वो माइक्रोवेव में ईजिली इसको बना ले और जिसके पास ओवन है वो ओवन में बना ले। तो इस तरीके से हम दोनों मैंने टेम्परेचर आपको दिखा दिए हैं। तो देखिए माइक्रोवेव में ये स्टार्ट हो चुकी है बनना। अब आप ओवन का भी देख लें। ओवन को मैंने प्री हीट कर लिया था 10 मिनट के लिए। उसके बाद मैंने इसको 10 मिनट के लिए 150 टू 120 यानी कि 120 टू 150 के बीच में इसका मैंने रखा है टेम्परेचर और इसको दोनों रॉड ऑन करके इसको मैंने हीट कर लिया है। मीन्स इसको अच्छे से ब्राउन कर लेंगे, अच्छा कलर आना चाहिए ब्राउन होने का। और उसके बाद ये इसके बाद ठंडा करेंगे, उसके बाद हम इसको पीसेंगे। तो देखिए ये अच्छे से ब्राउन हो चुकी है और हम इसकी आवाज़ सुनाती हूँ आपको। तो अच्छे से ये क्रंच हो चुका है, माशाल्लाह से बहुत अच्छा कलर आया है। और दूसरे भी ट्रे का देख लेते हैं। तो देखिए माशाल्लाह ये दोनों चीज़, दोनों जो ब्रेड थी बहुत अच्छे से माइक्रोवेव और ओवन दोनों में ही ये ब्राउन हो चुकी हैं। इसी तरीके से आप इसको कर सकते हैं। आप थोड़ा ठंडा हो जाने देंगे उसको पाँच मिनट के लिए, क्योंकि एकदम से निकालेंगे, एकदम से उसको पीसना नहीं है, थोड़ा उसको वेट करेंगे। उसके बाद कोई भी मिक्सी का जार ले लें, उसको हम ट्रांसफ़र कर लेंगे और उसको अच्छे से इसको बारीकली पीस लेंगे। देखिए देखिए इस तरीके से इसका पाउडर बना लेंगे और इसको हम इसको अच्छे से फैला देंगे। मैंने ये बेकिंग ट्रे में ही इसको फैला लिया, थोड़ा सा इसको ठंडा कर लेंगे, पाँच दस मिनट के लिए इसको ऐसे ही फैला रहने देंगे। उसके बाद इसको एयर टाइट कंटेनर में हम इसको बंद करके रख देंगे। तो थोड़ी देर के लिए इसको फैला देते हैं इस तरीके से।
उसके बाद कोई भी आप जार ले लें और आपके ये Bread crumbs यकीन माने पूरे दो तीन महीने आराम से चलेंगे। इसको एक बार बना कर रख लें और एंजॉय करें हर Recipe के साथ, चाहे वो चिकन की हो, चिकन फ्राई बना रहे हैं, कोई भी पकौड़े बना रहे हैं, किसी भी तरीके की Recipe बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है और ये ख़राब नहीं होगा। जब भी आप इसका इस्तेमाल करें, जब इसका इस्तेमाल करें ये बच जाएं, जब भी बचे हुए हों उसको थोड़ा तवे पर रोस्ट करें और उसके बाद उसके बाद डिब्बे में बंद करके रख दें। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे और बहुत अच्छे चलेंगे। अगर Recipe पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।